किसी नगर में कोई स्यामू नाम का आदमी रहता था। स्यामू ने नगर के बीच एक अनाज भंडर की दुकान खोली थी। वह सौभाव से दयालू और एमांदार व्यक्ति था। वह अपनी दुकान में कोई मिलावट वाली चीज़ें नहीं बेंचिता था। एक दिन दुका पर साहुकार, बड़े व्यापारी छोटी-छोटी उधारी करके चले जाते हैं और वे फिर भूल जाते हैं। जादा समय हो जाने पर छोटी-छोटी उधारी को उन्हें बताना भी तो अच्छा नहीं लगता है। बताए मंत्री बीरवल जी मैं क्या करूं। उधारी एक सि ही करूंगा